कभे सोचा है कि जिस फोन को आप इतना डीपली देख रहे हो, वो आपके फ्यूचर पर कितना असल डाल सकता है? जिस तेजी से डिजिटल एरा की ग्रोथ हो रही है, क्या वो आपकी हेल्थ, मेंटालेटी और फ्यूचर पर कुश्चिन मार्क नहीं लगा रही है? जरा एक कहाने सुनिये, एक लड़का जिसका नाम सौरब है, वो एक कॉमपटेटिव एक्जाम की तयारी करता है, एक्जाम की तयारी के लिए सौरब शहर आता है, साथ में कुछ कपड़े खाने के साथ, कुछ किताबे, एक फोन और एक लैप्टॉप लेकर, घर से इस उम्मी है, ऐसा क्यों? तरसल शहर आते ही सौरब एक ट्रैप में फस गया, जिससे देडिक्शन ओफ सोचल मीडिया कहता है, सौरब का रूटीन बिल्कुल सेट है, कब क्या करना है, बिल्कुल फिक्स्ट है, सुबा 10 बजे सोकर उठना, 12 बजे तक तयार होकर बैठना, और हाई करके रात बर फिर सीरीज देखना, और रात में 2-3 बजे सोना, और अगले दिन फिर रिपीट, ये है सौरब का फिक्स्ट सेडियूल, पता है आज इंडिया का मैक्सिमम यूथ यही कर रहा है, वो सोता है, और इतना सोता है कि सो सोकर ठक जाता है, और फिर उस को मिटाने के लिए वो फिर सोता है, हाली में आई संयक्त रिपोर्ट ने एक ऐसी चीज सामने लाई है, जो बहुत इंपोर्टेंट है, पहली बार आधे से जाधा भारतिय इंटरनेट का एक्टिवली यूज कर रहे है, जो कि लगभग 759 मिलियन है, वहीं फ्यूचर की बा अच्छाई के साथ कहीं न कहीं भयावई भी है, भारत दुनिया का सबसे बड़ा डिजिटल समुदय बनने के लिए त्यार है, पर इसका असर क्या होगा, ये कितना खतरनाक हो सकता है, समस्ते हैं आज लोग सडकों पर नहीं उतरते, बलकि हैश्टेक के जड़िये मुद्धों पर बात उठाते हैं, लोग किस मुद्धे पर क्या सोच रहे हैं, ये जानने के लिए आपको बस कौन सा हैश्टेक ट्रेंड कर रहा है, ये देखना है, पर ऐसा नहीं है कि ये गलत है, लोग आवाज उठाते हैं, ज्यादा लोग मिलकर किसी मुद्धे पर अपनी राय रख पाते हैं, पर प्रॉब्लम यह है कि जिस तरीके से इंटरनेट स्पीड पकड़ रहा है, उसी स्पीड से उस इंटरनेट पे आपको क्या दिखाया जाए, ये भी कंट्रोल किया जा रहा है, सुबी एलाइट, क्योंकि हो सकता है कि अपके माइंड के साथ खिला जा रहा हूँ, देखे जब भी पहले कभी हिंसा के आसार बनते थे, ये ऐसा लगता था कि यहाँ कुछ गलत होने वाला है, ये अभी भी होता है, तो धारा 144 लगाई जाती है, पर जब वही चीज इंटर कर रहे हो, भुरा कॉंटेंट या अच्छा कॉंटेंट ये देख पाना, उसे कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्किल है, इसलिए इस इंटरनेट का इस्तमाल आपकी सोच को बदलने के लिए किया जाता है, किसी भी चुनाफ की दवरान आप इस चीज को महसूस कर सकता है, हर पाल्टी उस तरीके के एड्स चलाती है, जो अपके मैंड के साथ खेलते हैं, तो ये समझना इंपॉर्टेंट है कि कहीं आपको मोर्ख तो नहीं बनाया जा रहा है, तीसरी और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है, कि लोग सोचल मीडिया को ही अपने लाइफ समझ बैटा है जो वर्चुल है, उससे अपने रियालेटी समझ रहा है, वो रियालेटी और वर्चुल में फरकी नहीं करबा रहा है, उनकी उम्र महिनत की होती है, पर वो पूरा दिन सिर्फ उस इंटरनेट पे गुजार देते हैं, सौरब जैसे आज कई लड़के आपको अपने आसपास दिख जाएंगे, पर में सवाल यह है, कि जो समय बच्चों को अपने कैरियर पर अपनी बढ़ाई अपनी स्किल्स पर दिना चाहिए, वो सिर्फ इंटरनेट, सोशल मेडिया, फोन, लैपटॉप, मुवीज पर दे रहा है, गलत नहीं है, थोड़े समय के लिए आप करते हो झाल